हाँ जी, तो आप भी एक ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हो और वेबसाइट स्पीड, एसईओ वगैरह ये सब माइंड में है और सोच रहे हो कौन सी होस्टिंग ले स्टार्ट करने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि मैं इसमें siteground hosting का रिव्यू करने वाला हूँ। तो मेरा नाम है गुरशरण सिंह और आप देख रहे हो Easy Digital Marketing. तो इस वीडियो में तीन सेक्शंस रहेंगे, पहले में प्रोज होंगे, दूसरे में कॉन्स होंगे और तीसरे में होंगे siteground की शेयर होस्टिंग के प्लान्स। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं siteground के pros की। सो सबसे पहला प्रो है वो है सुपर फास्ट सर्वर्स। तो siteground जो है ना, ये ना siteground वाले फास्ट वाली एसएसडी यानी सॉलिड स्टेट ड्राइवर्स यूज़ करते हैं, जो ना करते क्या है कि जो कौन मतलब डाटा होता है ना उसे राइट करने में और रीड करने में कंप्यूटर की जल्दी मदद करते हैं। तो ये जो ड्राइवर्स होते हैं इसलिए बने होते हैं। तो जब कंटेंट जल्दी मतलब जो डाटा है वो जल्दी रीड हो पाएगा, कंप्यूटर उसे जल्दी लिख पाएगा, राइट कर पाएगा और रीड कर पाएगा, तो डाटा मतलब ट्रांसफ़र जल्दी हो पाएगा, यानी आपकी वेबसाइट भी जल्दी रेंडर कर पाएगी डाटा। तो website overall basically in the sense cycle समझ लो कि इस तरह के रफ साइकिल, मतलब मैं रफ लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, तो जल्दी रेंडर होता है डाटा, तो उससे क्या होता है स्पीड अच्छी मिलती है। साथ ही ये कुछ सॉफ्टवेयर भी यूज़ करते हैं जिनका एग्जैक्ट नाम तो मुझे भी नहीं पता कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स, बट उनसे भी स्पीड में जो एनहेंसमेंट होती है। दूसरी चीज़ है, जो दूसरा प्रो है इसका, वो है फास्ट customer support. ये आपको twenty four into seven chat support देते हैं, live chat support, email support देते हैं और कॉल सपोर्ट भी देते हैं। बट कॉल में क्या है कि आप इंटरनेशनल कॉलिंग करोगे ना तो आपके चार्जेस लगेंगे, बट ईमेल में आप करते हो ना तो ये दस पंद्रह मिनट में आपको रिप्लाई आ जाता है। लाइव चैट में भी पाँच या चार मिनट में आपको रिप्लाई अच्छा आ जाता है, मतलब आप कर सकते हो ऑन the spot. तो अच्छा रिस्पॉन्स है, मतलब चैट सपोर्ट का काफ़ी अच्छा, मेरे क्लाइंट्स भी यूज़ कर रहे हैं। मतलब अगर कोई एक आधी दिक्कत हल्की फुल्की डाउट भी था तो बहुत जल्दी रिवर्ट आता है उनकी तरफ से। तीसरा जो प्रो है वो है फ्री सीडीएन और फ्री एसएसएल। तो ये अपनी होस्टिंग में क्या करते हैं, ये जो क्लाउडफ्लेयर है उसका फ्री सीडीएन देते हैं और जो let's encrypt वाले हैं उनका ये फ्री एसएसएल दे देते हैं। तो चौथा प्रो है वो है मल्टीपल सर्वर लोकेशन। तो इनका तीन कॉन्टिनेंट में जो है सर्वर रूम्स है, तो आप नियर बाय सर्वर जो है सिलेक्ट कर सकते हो ताकि आपकी बेटर स्पीड आए साइट की। तो ये थे प्रोज siteground के। अब बात कर लेते हैं भाई कॉन्स, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि कोई भी होस्टिंग या कोई भी कंपनी कोई भी सर्विस प्रोवाइड कर रही है सिर्फ अच्छा अच्छा हो, कुछ दिक्कतें भी होती हैं। तो दो कॉन्स हैं, वो कौन से हैं? पहला उसमें से है ये लिमिटेड स्टोरेज। लिमिटेड स्टोरेज में क्या है कि अगर आप मतलब कोई भी प्लान लेते हो ना तो ये रहते हैं कि भाई आप इतना जीबी ही यूज़ कर सकते हो और इतने मंथली विजिटर्स वाला सीन है कि इतने जीबी इतना मंथ, मतलब इनकी अगर आप ज़्यादा मतलब अनलिमिटेड वाला लेना चाहते हो तो थोड़ा, क्योंकि स्पीड बहुत बहुत अच्छी देते हैं ये, तो उसके चक्कर में थोड़ा फिर कॉस्टली हो जाता है। तो अगर आप थोड़ा सस्ते वाला प्लान नॉर्मल रेंज में देख रहे हो दूसरी होस्टिंग प्रोवाइडर्स के कंपैरिजन में, तो भाई फिर आपको ना स्टोरेज में कम, मतलब जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। दूसरा कौन है वो है setup fee for monthly billing, कि अगर आप महीने की लेते हो ना तो फिर ये ना सेटअप फ़ी लेते हैं, बट अगर आप मतलब पाँच दस पंद्रह महीने की इकट्ठी ले लेते हो, मतलब एक साल वगैरह की, तो फिर आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है और फिर आपकी सेटअप फ़ी भी नहीं लगती। बट अगर आप मंथली बेसिस पे ले रहे हो तो भाई आपका फिर सेटअप फ़ी लगेगी, फिर महंगी पड़ जाती है होस्टिंग। तो इनका सीन यही है कि थोड़ी महंगी पड़ती है बट सर्विस अच्छी है। तो ये थे प्रोज एंड कॉन्स। अब बात कर लेते हैं कि भाई siteground के शेयर्ड होस्टिंग के प्लान्स कौन-कौन से हैं। तो इसमें बेसिकली तीन प्लान है। एक है स्टार्टअप, बिल्कुल बेसिक वाला, उसके बाद है ग्रो बिग और इनका तीसरा है गो गीक। तो ये इस तरीके से प्लान्स हैं इनके। तो अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो आप स्टार्टअप वाला या ग्रो बिग वाला ले सकते हो, और ज़्यादा मतलब टाइम के लिए लोगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा, वरना थोड़ी महंगी पड़ सकती है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर गए हो, बहुत ज़्यादा डाटा है आपकी, आप शिफ्ट कर रहे हो, मतलब माइग्रेट वगैरह कर रहे हो साइट, या बहुत ज़्यादा ऑलरेडी डाटा बहुत है, डेढ़ सौ दो सौ ब्लॉग्स लिख रखे हैं बड़े-बड़े, वो आप डालने की सोच रहे हो, तो साइट बनाने की सोच रहे हो, तो फिर आपको गो गीक के लिए जाना चाहिए। वरना अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, थोड़ा बहुत ट्रैफिक आने लगा है, तो ग्रो बिग भी अच्छा है, और स्टार्ट कर रहे हो तो स्टार्टअप। तो ये था सब कुछ siteground के बारे में। इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, नुकसान थोड़े कम है। बेसिकली मेन मेन नुकसान देखें तो महंगी है और कुछ नहीं, बट सर्विस अच्छी है इसलिए ये बियर हो सकता है, तो ये कोई कॉन नहीं है। तो लिमिटेड स्टोरेज वाला है एक सीन, बट वो भी यार वही वाला बात हो जाती है कि महंगी है इसलिए लिमिटेड स्टोरेज है, वरना बहुत अच्छी सर्विस देते हैं siteground वाले और कोई इशू नहीं होता। और एसईओ के पर्पज़ से भी देखा जाए तो बहुत अच्छे सर्वर है, मतलब सर्वर रिस्पॉन्स टाइम बहुत अच्छा है इनका। तो अगर आप सेटिस्फाइड हो और siteground की होस्टिंग लेना चाहते हो तो मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अपना एफिलिएट लिंक दे दिया है, उससे जाके आप बाय कर सकते हो। सेम प्राइसिंग पड़ेगी आपको, बट मुझे कुछ कमीशन कंपनी दे देगी कि वाह यार तूने तो बिकवा दिया। <laughs> तो आपको रेफ़र करने के लिए, यानी आपको समझाने के लिए, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए, जो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे और आप मुझे रिवॉर्ड देना चाहते हो तो आप मेरे एफिलिएट लिंक से जाके ये बाय कर सकते हो। सो, ये वीडियो मैंने बनाई थी इस मतलब पोल के चलते कि भाई हाँ हमें कन्फ्यूजन है कौन सी होस्टिंग लें। तो I hope आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। आने वाले टाइम में और मैं डिजिटल प्रोडक्ट्स के ऐसे ही रिव्यू करूंगा ताकि आपको डाउट्स क्लियर होते जाएं एसईओ के पर्पज़ से भी। और अगर आने वाले टाइम में आप सोशल मीडिया रिलेटेड कोई टूल्स लेना चाहते हो तो मैं कोशिश करूंगा बाय करके उनके रिव्यूज़ करूं, या जो क्लाइंट्स यूज़ कर रहे हैं उनसे फीडबैक लेके आपको रिव्यू करके दूँ। तो अगर आप और इन डेप्थ एसईओ के लिए कंटेंट लेना चाहते हो तो आप मेरी E D M feed dot com पर जाकर विजिट कर सकते हो। साथ ही अगर आप चाहते हो digital marketing related content directly आपके इनबॉक्स यानी मेल बॉक्स में आ जाए तो आप मुझे Easy Digital Marketing 500 या मेरा Instagram हैंडल है, इस पर जाके मुझे मैसेज कर सकते हो और फॉलो कर सकते हो। उससे क्या होगा, आप मेरी ईमेल लिस्ट में ऐड हो जाओगे, जब भी मैं कोई नया कंटेंट पीस ऐड करूंगा डायरेक्टली आपके इनबॉक्स यानी मेल बॉक्स में आ जाएगा। तो I hope ये वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक और शेयर ज़रूर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं ऐसी digital marketing related tricks, tips और टॉपिक्स कवर करता रहूँगा जो आपको आपका करियर एनहेंस करने में मदद करेगी। साथ ही साथ अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसे ग्रो करने में मदद करेगी। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए thanks यार, बाय।